हेलो फ्रेंड्स, आज फिर आपका हमारे YouTube channel Litigant View में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में section 13 of Hindu marriage act को डिस्कस करेंगे। फ्रेंड्स, लास्ट वीडियो में हमने divorce by mutual consent under section 13 B of Hindu marriage act 1955 को डिस्कस किया था। बट अब बात आती है कि अगर हस्बैंड एंड वाइफ में से कोई एक partner divorce by mutual consent के लिए रेडी नहीं होता है या divorce बाय म्यूचुअल कॉन्सेंट की पिटीशन फाइल करने के बाद उसको विड्रॉ कर लेता है, तो दूसरे पार्टनर के पास कोई और ऑप्शन नहीं रहता है except to file a normal petition for divorce under section 13 of Hindu marriage act 1955। यह वह divorce प्रोसीजर है जिसमें एलिगेशन लगाया जाता है और दूसरे पार्टनर को उसे रिबट करना होता है और divorce लेने में थोड़ा टाइम लगता है। ये जो divorce है ये स्पेसिफिक ग्राउंड्स पर ही मिल सकता है, हर एक ग्राउंड्स पर नहीं मिल सकता है। वह ग्राउंड्स क्या हैं जो हस्बैंड एंड वाइफ दोनों को प्राप्त हैं, जिनके बेसिस पर हस्बैंड या वाइफ कोई भी फैमिली कोर्ट में पिटीशन फाइल करके divorce की डिक्री प्राप्त कर सकते हैं। आइए देखते हैं। नंबर वन आता है Adultery. शादी के बाहर के संबंध को Adultery बोलते हैं। मींस अगर हस्बैंड या वाइफ में से किसी का भी अब शादी के बाहर किसी दूसरे के साथ कोई संबंध है तो उसको Adultery बोलते हैं। Adultery section 497 of Indian penal code में एक अपराध हुआ करता था, जिसे हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने ख़त्म कर दिया है। शादी के बाहर का संबंध अब अपराध नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने माना है कि ये एक सिविल नेचर का मामला है, जिसके पति या पत्नी का इस तरह का बाहर का संबंध है उसे तलाक के लिए जाना चाहिए। So adultery is a valid reason to seek divorce. Number second आता है Cruelty. Cruelty की हिंदू लॉ में कोई डेफिनेशन नहीं दी गई है, पर मारना, पीटना, परेशान करना, ये सब Cruelty की ही फॉर्म है, जिसको हिंदी में हम क्रूरता बोलते हैं। जब नई नई शादी हुई होती है तो हस्बैंड वाइफ को डॉरी के लिए परेशान करता है, उससे दहेज की मांग करता है, ये सब एक Cruelty ही है। Cruelty ज़रूरी नहीं है सिर्फ हस्बैंड ही वाइफ को दे, वाइफ भी हस्बैंड को दे सकती है। जैसे वाइफ डॉरी का झूठा केस हस्बैंड के ख़िलाफ़ कर सकती है, या फिर उसको खाना नहीं देती बनाकर टाइम पे, एक्सेट्रा कुछ भी हो सकता है। तो cruelty is a valid reason to seek divorce. Number third आता है Desertion. Desertion होता है कि एक पार्टनर ने अपने दूसरे पार्टनर के साथ, जैसे हस्बैंड ने वाइफ के साथ या वाइफ ने हस्बैंड के साथ कोई दो साल से लगातार कोई संबंध, कोई रिश्ता नहीं रखा है, अपने पार्टनर को डेजर्ट रखा है, अभित्यक्त रखा है।
नंबर फोर्थ Apostacy आता है, जिसको हम धर्म परिवर्तन बोलते हैं कि दोनों में से किसी एक पार्टनर ने अपना धर्म परिवर्तन कर लिया है और वो धर्म परिवर्तन करके कन्वर्जन करके अब हिंदू नहीं रह गया है, तो यह भी एक वैलिड रीज़न है divorce लेने के लिए। नंबर फिफ्थ आता है mental disorder, कि एक पार्टनर मानसिक बीमारी से इस हद तक पीड़ित रहा है, इस हद तक पीड़ित है कि आशा नहीं की जा सकती इसका पार्टनर जो है उसके साथ रह सके। नंबर सिक्स leprosy. Leprosy जिसको हम कोढ़ बोलते हैं कि दोनों पार्टी में से अगर कोई एक पार्टी कोढ़ से पीड़ित रही है तो this is also a valid reason to seek divorce. Number seven आता है venereal disease, कि किसी एक पार्टनर को venereal disease हो गई है, कोई यौन रोग हो गया है जो एक पार्टनर से दूसरे पार्टनर को हो सकता है। नंबर एट आता है Renunciation of world, कि एक पार्टनर ने संसार त्याग दिया है और वो संन्यासी बन गया है। नंबर नाइन आता है missing for सेवन years, कि एक पार्टी सात साल से मिसिंग है, सात साल से उसके बारे में कुछ भी नहीं सुना है, स्वाभाविकता अगर वह जीवित होता तो उसके बारे में सुना होता। नंबर टेन आता है Judicial separation. Judicial separation को हिंदी में न्यायिक पृथक्करण बोलते हैं कि पार्टीज़ ने Judicial separation की डिग्री प्राप्त करने के बाद अपने बीच कोई भी संबंध पुनः प्रारंभ नहीं किया है। This is also a valid reason to seek divorce. Number eleven आता है कि decree of restitution of conjugal rights not to be followed, कि पार्टीज़ ने restitution of conjugal rights की डिक्री प्राप्त करने के बाद उसको फॉलो नहीं किया है, दाम्पत्य अधिकार के पुनर्स्थापित की डिक्री का पालन नहीं किया है, तो this is also a valid reason to seek divorce. So friends, ये वे इलेवन ग्राउंड्स थे जिनके बेसिस पे हस्बैंड और wife दोनों में से कोई भी divorce की पिटीशन फाइल कर सकता है। इसके अलावा फोर ग्राउंड्स ऐसे हैं जो सिर्फ wife को प्राप्त हैं, जिनको मैं नेक्स्ट वीडियो में एक्सप्लेन करूंगी। इन फोर ग्राउंड्स के सिर्फ wife ही पिटीशन फाइल करके divorce की डिक्री प्राप्त कर सकती है। सो हस्बैंड को ये इलेवन ग्राउंड प्राप्त हैं और wife को eleven plus four fifteen grounds प्राप्त हैं जिनके बेसिस पे वे पिटीशन फाइल करके divorce की डिक्री प्राप्त कर सकती हैं। सो friends, ये वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you.